अधित्य चोपड़ा बड़ी चालाफी से अपना स्पाई उनिवर्स बिल्ट कर रही है जहां उन्होंने शारुख खान सलमान खान और रितिक रोशन जैसे स्टार्स को फेमस केरेक्टर्स पठान टाइगर और कबील दिये हैं वहीं आप वो बी टाउन के बेस्ट डारेक्टर को भी इस उनिवर्स का हिस्सा बनाना चाहते हैं पठान को हाली में सिधार्थ आनंद ने डारेक्ट किया है वहीं वो वार्टू के डारेक्टर नहीं बनेंगे हम आपको बता दे कि रितिक रोशन स्टारर वार्टू के लिए आयान मुकर जी को फाइनलाइज किया गया है औ जाने की वार्टू के प्रोड्यूसर जानते हैं कि सिधार्थ अब रितिक से कुछ अलग महीं निकलवा पाएंगे मतलब अधित्य का कहना है कि एक डारेक्टर ही होता है जो आक्टर के हिदिन तालेंट को कैमरा पर दिखा सकता है और सिध और रितिक की जोड़ी में वो कमा अयान ने कई कमाल की मुवीज जैसे ये जवानी है दिवानी और वेकब सिद बनाई है और हाली में उन्होंने पाल साल लिये थे ब्रहमास्तर बनाने में उन्होंने जो VFX के उपर काम किया था और खास DNEG नाम की कंपनी को कॉन्ट्राक्ट देकर जो सिनिमा का एक्सपीरिय नहीं लेना चाहते है यानि कि पान साल का वक्त तो नहीं है प्रोड्यूसर्स के पास लेकिन उन्होंने आयान को फुल लिबर्टी दी है बजट की वार मुवी एक सक्सेस्फुल वेंचर इसलिए साबित हुआ था क्योंकि रुतिक के स्टन्स और स्टाइल मुवी का में मुवी के रिव्यूज में यहीं पढ़ने को मिला था कि मुवी के कई सीन्स हॉलिवूट मुवी के जैसे है और ये कि मुवी का प्लॉट प्रेडिक्टिबल भी है Mission Impossible, Fast and Furious जैसे मुवी के अक्शन सीन की कुरियोगर सी कुछ मिलती जिलती थी वर में मगर वो एक लौती चीज जो मुवी को अलग कर रही थी वो था रिव्यूज का स्टाइल कई दीउस पर आटिकर्स में अलोट अफ स्टाइल, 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 शोव बट लाटिंग अ सॉलिग स्टोरी लाइन, वर सीम्स मोर लाइक अ रिव्यूज रॉशन और वाय और अरफ कम बैक स्टाइल, एसे कुमेंट्स आये थे जिससे ये समझ आ रहा था कि ओडियन्स मुवी में और डीप स्टोरी चाहती थी और इसी स्टोरी पर काम किया है वार्टूपी मेकर्स में ताकि ओडियन्स मुवी को पिछली बार से ज्यादा रिस्पॉंस दे तो दोस्तों इस फिल्म के बारे में आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताएं झाल झाल